हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University में। बात करेंगे Morning Star Candlestick Pattern के बारे में। हम अपना Candlestick pattern का कोर्स कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर आपने वो तक आगे के वीडियो नहीं देखे तो मेरे चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए और Candlestick chart Pattern Analysis का आप प्लेलिस्ट ओपन कीजिए, जहां पे आपको what is candlestick से लेके सब वीडियो आपको मिल जाएंगे। और इसको देखने से पहले आप मेरी gap up and gap down theory के बारे में वीडियो ज़रूर देख लीजिए, जिससे आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छे से पता चले, क्योंकि यहाँ पे gap down and gap up दोनों कंसेप्ट का उपयोग यहाँ पे होता है। यहाँ पे देखिए कि जो मॉर्निंग स्टार है पूरा का पूरा तीन कैंडल से बना हुआ है, जिसमें gap down and gap up दोनों का रोल आता है। और ये पैटर्न आपको स्पेशली देखने को मिलेगी डे की फ्रेमवर्क में, यानी कि पर कैंडल पर डे को शो करना चाहिए, ऐसा आपको सेटअप लगाना है। तो थ्री कैंडल से बना हुआ है। Involve gap up and gap down concept, यहाँ पे दोनों कंसेप्ट है। ये आपको बुलिश सिग्नल देता है कि अभी मार्केट में मंदी खत्म हो गई है और यहाँ पे अभी क्या तेज आने वाली है। अगर इसके पीछे का हम थॉट देखिए, ये देखिए जो पहली कैंडल है बहुत बड़ी रेड कैंडल है, इससे पहले भी बहुत रेड कैंडल होगी, क्योंकि हम बात कर रहे थे कि मंदी का समय है, तो बहुत ही अच्छी यहाँ पे अच्छे से बिकवाली होगी। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, गैप डाउन ओपनिंग हुआ है, यानी कि जिसको को भी बेचना था अभी बेच लिया। ये देखिए गैप डाउन ओपन हुआ भले, लेकिन अगर ये कैंडल बड़ी होती मतलब में यहाँ पे आपको सिग्नल नहीं मिलता, यहाँ पे कंटिन्यूसली सेलिंग चलता रहता। लेकिन यहाँ पे क्या है, बॉडी इसकी छोटी है, मतलब मैं अभी लोगों को बेचने में इंटरेस्ट नहीं है। और अभी second day, next day, third day क्या होता है कि सीधा गैप अप ओपनिंग होता है, और वो भी बड़ी कैंडल के साथ, यानी कि पता चलता है कि अभी मार्केट में बायर्स की एंट्री हो चुकी है और वो भी बहुत ही स्ट्रांग हो चुकी है। आपको एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ। ये देखिए अच्छी सी गिरावट चल रही थी और यहाँ पे आपको मॉर्निंग स्टार देखने को मिला। मॉर्निंग स्टार एक रेड कैंडल एंड दूसरी यहाँ पे जो दूसरी कैंडल है, जो दूसरी कैंडल है वो ग्रीन हो या फिर रेड हो, दोनों चलेगी, कलर का कोई महत्व नहीं है। लेकिन पहली और आखिरी कैंडल में रेड एंड ग्रीन का कॉम्बिनेशन बिल्कुल होना चाहिए, जिससे आपको पता चले कि अभी मार्केट में तेज़ी आने वाली है। आपको स्ट्रॉन्ग बुलिश सिग्नल देता है। जो लोग स्विंग ट्रेडिंग करते हैं या फिर पोजीशन ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए ये सिग्नल बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग कायदे से फ़ायदेमंद होता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली में जुड़ जाइए। Thank you.